दीपावली में हम महालक्ष्मी को मनाते हैं, उनका पूजन करते हैं, शुभ समय में करते हैं। ये दिन बड़ा ही विशेष होता है। इस दिन एक अलग सी ऊर्जा होती है। ये एक पवित्र दिन है। महालक्ष्मी को बुलाने का त्यौहार है दीपावली। माँ लक्ष्मी की कृपा तो हमें पूरे जीवन भर चाहिए, सिर्फ एक दिन से काम नहीं चलता है पैसे से। हमें रोज सुबह शाम पैसा चाहिए होता है। ये दीपावली का दिन विशेष होता है। तो आज के दिन अगर आप सही तरीके से पूजा करें अपने राशि के अनुसार तो पूरे वर्ष भर पैसों की कमी नहीं रहेगी। ग्रहों ग्रहों का महासंयोग दीपावली की ऊर्जा में और शक्ति भर देता है। माँ लक्ष्मी हमारे घर पधारे और सदा सदा के लिए हमारे घर में स्थापित हो जाए, ये हम चाहते हैं। दीपावली में हर व्यक्ति अपने अनुभव से, अपने रीति रिवाज से माँ लक्ष्मी की आराधना करता है। अगर आप अपनी लग्न राशि के अनुसार, अगर आपको लग्न राशि नहीं पता है तो आप अपनी नाम राशि के अनुसार सही तरीके से पूजन करते हैं तो माँ लक्ष्मी के आने की संभावना बढ़ जाती है। आपकी लग्न राशि पर यह वीडियो आधारित है, लेकिन नाम राशि से भी देख सकते हैं। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को दबाइए और चैनल से जुड़ जाइए। सबसे पहले आप ये जान लें कि दीपावली का पूजन जो हमें शुरू करना होता है वो हमें प्रदोष काल से हम दीपावली के पूजन की तैयारी को शुरू करते हैं। वीडियो में मैं बताऊंगा कि दीपावली का पूजन का शुभ समय क्या है, प्रदोष काल क्या है, वृषभ काल क्या है। दीपावली का जो पूजन है इसमें आप जो भी विधि विधान से पूजा करते हैं वो करिए। जब भी आप पूजा कर रहे हो तो कुछ बातों का विशेष जरूर ध्यान रखिएगा। पहली चीज कि आप आसन पे बैठकर पूजा करें या खड़े होकर पूजा करें। नंबर दो, पूजा जब कर रहे हो तो उसमें जो भी सामग्री आपने इस्तेमाल करी है वो शुद्ध और शुद्ध होनी चाहिए। सबसे पहले आप भगवान गणेश का पूजन करें, फिर माँ लक्ष्मी का पूजन करें, फिर आप या आरती गाएं या पूजन करें या मंत्र पढ़ें, और फिर उसके बाद भगवान विष्णु, फिर कुबेर भगवान, फिर आप चाहें तो और जो भगवान की आरती वगैरह भी गा सकते हैं। माँ लक्ष्मी के किसी भी एक मंत्र का कम से कम 108 बार पूजन अवश्य करें या उसको जपें। अब हम बात करते हैं आपकी राशि के अनुसार, आपकी राशि के, के अनुसार यानी कि लग्न राशि के अनुसार आपको कैसे पूजन करना चाहिए। बात करते हैं मिथुन यानी मिथुन लग्न वालों की। आपको माँ गज लक्ष्मी की कृपा मिलेगी। ऐसा चित्र देखिए जिसमें माँ के पीछे दो हाथी बने हुए हैं। माँ लक्ष्मी की ऐसी फोटो का पूजन करें जिसमें दो हाथी बने हुए हैं, माँ को सल्यूट कर रहे हैं। गज लक्ष्मी की कृपा होगी तो काम बहुत बढ़िया बनेगा। हाथी, हाथी कौन पालता है? हाथी वो पालता है जो अमीर होता है। तो आप अमीर बनेंगे गज लक्ष्मी का पूजन करके, आपकी तरक्की होगी, बैंक बैलेंस बढ़ेगा, इतना पैसा आएगा कि आप चार और लोगों को दे पाएंगे। आपका व्यापार इतना बड़ा होगा कि आपके अंडर 150 लोग नौकरी करेंगे। जितना कमा रहे हैं उसी कमाई में इतनी बढ़ोतरी हो जाएगी कि आपके नीचे 100 लोग सुखी हो जाएंगे। आप उनको पैसे से, मान से, सम्मान से खुश कर देंगे। आप ऐसा समझ लें कि आपने हाथी पाल रखा है। हाथी कौन पालता है? हाथी पहले जमाने में राजा महाराजा बड़े आदमी पालते, कहते हैं ना इनके घर में हाथी पला है तो ये अमीर होंगे। तो अब आपको भी अमीर बनाएंगी माँ गजलक्ष्मी। आपको मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा मिलेगी, आपका काम व्यापार 10 गुना ज्यादा अच्छा हो जाएगा। तो माँ गजलक्ष्मी की फोटो लगाकर दीपावली में पूजन करें, नित्य पूजन करें। पीले कपड़े में 3 गोमती चक्र रखें और 3 साबुत हल्दी की गांठ रखें, 3 पीली कौड़ी भी रखनी है। और पूजन के बाद इसकी पोटली बनाकर अपने पूजा के स्थान में रखें या अपने तिजोरी के स्थान पर रखें और वक्त वक्त पर इसमें धूप बत्ती, अगरबत्ती, धूप बत्ती, दिया बत्ती दिखाते रहें। माँ गज लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। समुद्र मंथन में, में जब लक्ष्मी जी जो थी ना, जब लक्ष्मी जी प्रकट हुई थी, समुद्र मंथन की लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है। तो उनके हाथ में स्वर्ण का कलश है। तो माँ का जो वाहन है वो सफेद हाथी है, गज है। तो नौकरी प्रमोशन, नौकरी में प्रमोशन, व्यापार में वृद्धि, छोटा काम बड़ा काम बन जाएगा, कारोबार में वृद्धि होगी गज लक्ष्मी का पूजन करने से। राजा महाराजा जैसी जिंदगी हो जाएगी, अमीर आदमी बन जाएंगे, मिथुन लग्न वाले, राशि वाले भी बनेंगे। तो ऐसी चित्र या मूर्ति को स्थापित करें। मां गज लक्ष्मी हाथी की सवारी कर रही है। मूर्ति को, मूर्ति को लाल कपड़े से जब भी आप ये मूर्ति या कोई भी चीज़ तो एक लाल रंग की चुनरी या लाल उसको मूर्ति के ऊपर जरूर पहनाएं और विधि विधान से उसको अपने घर में पूजन करें। जो भी आप आरती गाते हैं, मंत्र पढ़ते हैं, सब चीज़ों को पढ़ें, एक शुद्धता के साथ, सफाई के साथ इनका पूजन करें। जिनको संतान नहीं हो रही है, कुछ ऐसे लोग होंगे जिनके घर में संतान नहीं है या संतान है तो संतान बिगड़ी हुई है। अगर आप मिथुन लग्न के जातक या जातिका हैं, महिला हैं या पुरुष हैं, तो गज लक्ष्मी की पूजा करने से संतान का जन्म होगा आपके घर में। और अगर आपकी संतान किसी भी तरीके से दुष्ट संतान है तो संतान भी दुष्टता छोड़कर कुछ दिनों में, कुछ महीनों में एक कहते हैं ना, आज्ञाकारी संतान बन जाएगी या बन जाएगा। कुतिया यानी कि फीमेल डॉग, अगर कभी भी दीपावली के बाद या दीपावली से पहले कभी भी एक फीमेल डॉग जब वो बच्चे को जन्म देती है तो अक्सर आपने देखा होगा कि एक फीमेल डॉग एक से ज़्यादा बच्चों को जन्म देती है, एक दो तीन चार पाँच होते हैं। अगर जन्म के समय एक अकेला बच्चा पैदा हुआ हो, मतलब ऐसी फीमेल डॉग जिसने सिर्फ एक बच्चे को जन्म दिया हो, जो अपने समय मतलब आ, आ, अकेला बच्चा हो और वो पुरुष बच्चा हो यानी कि मेल बच्चा हो, तो वो बच्चा अगर आपको मिल जाता है तो उस बच्चे को पालने से धन दौलत शीघ्रता से आपके घर में आएगी। ये उपाय करने से एक बार पहले अपनी जन्म कुंडली भी दिखा लें कि आप कुत्ता पाल सकते हैं या नहीं पाल सकते। वैसे अगर आप करेंगे इस उपाय को तो बहुत अच्छा होगा। दीपावली से पहले या दीपावली के बाद अगर एक फीमेल डॉग जो आपको कहीं मिल जाती है जो एक बच्चे को जन्म देती है और वो बच्चा नर है यानी कि पुरुष बच्चा है, मेल चाइल्ड है, मेल डॉग का चाइल्ड है और आप उसे पालते हैं तो धन दौलत इतना आएगा कि आप संभाल नहीं पाएंगे। ये बड़ी मुश्किल से आपको मिलेगा, लेकिन उपाय इतना सॉलिड है। कुछ लोगों को मैंने बताया था ये उपाय, बताया तो 150 लोगों को था मैंने, लेकिन एक दो लोगों को ऐसा उनका संयोग था, ईश्वर की कृपा थी। आज यकीन मानिए वो इतना पैसा कमा रहे हैं, इतने अरबपति खरबपति हो गए कि वो कहते हैं कि पंडित जी हम गली गली बस कुत्तों को देखते रहते हैं और संसार में जितने कुत्ते हमें दिखाई पड़ते हैं हम उनकी सेवा में कुछ ना कुछ करते रहते हैं, क्योंकि इसी ही कुत्ते ने हमारी जिंदगी बदल दी। तो वो, वो कुत्ते को भी अपना पूजनीय मानते हैं और कुत्ता जो है वो अच्छे अच्छों की किस्मत बदल देता है।
दिल्ली में लक्ष्मी पूजन का जो मुहूर्त होगा 12 नवंबर 2023 रविवार का दिन पाँच बज के अड़तीस मिनट पीएम से लेकर सात बज के चौंतीस मिनट पर। प्रदोष काल है पाँच बज के अट्ठाईस मिनट पीएम से आठ बज के सात मिनट पीएम पर। वृषभ काल है पाँच बज के अड़तीस मिनट पीएम से सात बज के चौंतीस मिनट पीएम तक। गुरुग्राम यानी गुड़गांव में जो पूजन का समय होगा 12 नवंबर 2023 रविवार, लक्ष्मी पूजन पाँच बज के चालीस मिनट पीएम से सात बज के छत्तीस मिनट पीएम तक। प्रदोष काल है पाँच बज के तीस मिनट पीएम से आठ बज के नौ मिनट पीएम तक। वृषभ काल है पाँच बज के चालीस मिनट पीएम से सात बज के छत्तीस मिनट पीएम तक। तो दिल्ली वाले हों या गुड़गांव वाले हों, प्रदोष काल में अपनी पूजा की तैयारी कर लें और पूजन करें ताकि आपकी पूजा में कोई त्रुटि हो जाए तो उसका दोष आपको ना लगे और माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बरसे। हम एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें अन्य बड़े शहरों के लिए दीपावली पूजन का मुहूर्त भी बताएंगे, तो आप उसको देखकर अपने शहर का मुहूर्त भी जान सकते हैं। अब बात करते हैं इस चमत्कारिक पायराइट पत्थर की, क्योंकि ये पत्थर पैसे को अपनी तरफ खींच लाता है। तो अगर ये पत्थर आपके पास है तो आपके पास पैसा खींचा चला आएगा। तो आप इसे धारण करें, पहने और जानते हैं कि ये कैसे पैसे को खींचता है, कैसे आपको महाअमीर बनाता है। आइए जानते हैं। अमीर बनना चाहते हो? हाँ कि ना? अगर चाहते हो तो ये पत्थर ले लो, अभी ले लो, तुरंत ले लो और इस पत्थर को पहन लो। मैंने भी पहना है, मेरे दोस्तों ने भी पहना, मेरे न जाने कितने चाहने वालों ने पहना। मैं दिखाऊंगा नहीं, बस देखो ये चेन दिखा रहा हूं, अंदर है। और इस पत्थर को पहनने के बाद तुम भी किसी को मत दिखाना। इस पत्थर को अपने घर में रखना, अपनी तिजोरी में रखना, वहां रखना जहां पे तुम पैसा रखते हो। जहां पे ये पत्थर होगा वहां पर पैसा आएगा, जाएगा नहीं। तिजोरी छोटी है तो बड़ी तिजोरी लेने की नौबत आ जाएगी। नौकरी, व्यापार, प्यार, हर जगह सफलता देगा। बस अगर तुमको अमीर बनना है तो ये तुमको खरीदना है। खरीदना है तो एल सिक्स लिखकर इन नंबरों पे WhatsApp करो, फोन करो। यकीन मानो आप मुझे सालों से देख रहे हैं, ये पत्थर वो पत्थर है जो इस दीपावली में आपको इतना अमीर बना देगा कि अगली सौ दीपावली आप पैसों में खेलेंगे। शुरुआत है अमीर बनने की, सुख पाने की, सफलता पाने की। पायराइट इसका नाम है। अभी लो, एक नहीं दो लो, एक पहनना और एक अपनी तिजोरी में रख देना। एल सिक्स लिखो, भेजो, मंगा लो दिवाली से पहले। दिवाली की रात पहन लेना, दिवाली की रात लक्ष्मी जी तुमको आशीर्वाद दे के जाएंगे। एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का ये लॉकेट है चांदी में मढ़ा हुआ, टैक्स वैक्स लगाकर ये इक्कीस सौ रुपए का हो जाएगा।